तो आज हम बनाने वाले हैं मसालेदार मछली, वो भी सरसों वाली, जो कि गांव में बहुत ही टेस्टी बनाया जाता है। आज हम उसी तरीके से बिल्कुल गांव जैसा ही मछली बनाएंगे सरसों वाली, और जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगेगी। तो उसके लिए सबसे पहले हमने मछली को अच्छे से धुल के ले लिया है। ये हमारी मछली एक के जी के करीब में है। और साथ में ले लिए हैं कुछ मसाले जैसे कि प्याज, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन और तीन टमाटर। इसे हम ग्राइंड करेंगे और आपको आगे दिखाते हैं। थोड़ा से हमने लिए हैं गेहूं का आटा और इसमें हमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च, थोड़ा सा ही नमक ऐड करना है। और इन सबको डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे हमें क्या करना है, इससे हम मछली फ्राई करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इस तरीके से एक मछली लेके हमें चारों तरफ मछली को आटे में कोट कर लेना है। ये आप देखिए ऐसे फ्राई करेंगे तो बहुत ही क्रिस्पी आपका मछली फ्राई होता है। अब चलिए आगे दिखाते हैं। सबसे पहले हमें एक कढ़ाई ले लेना है और उसमें ले लेंगे सरसों ऑयल। ये आप देख सकते हैं ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे क्योंकि हम मछली बना रहे हैं। पहले फ्राई करेंगे, उसके बाद उसके बाद इसी में हमें तड़का भी लगाना है। तो ये देखिए मछली हम एक एक करके आटे में कोट करके डाल देंगे, जितना इसमें एक बार में ऐड हो सकता है। तो ये हम सारे मछली को डाल देते हैं और जब तक हमारी मछली फ्राई हो रही है हम मसाले और देख लेते हैं। थोड़ा सा जीरा और सरसों और कुछ खड़े मसाले, इन्हें भी हम ग्राइंड कर लेंगे, पीस लेंगे। और ये देखिए एक साइड का हमारी मछली हो चुकी है तो दूसरे साइड भी पलट के हमें फ्राई कर लेना है बढ़िया से, एकदम क्रिस्पी सा फ्राई करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम सारे मछली को उलट पलट के एकदम क्रिस्पी सा बढ़िया फ्राई कर लेंगे मछली, आप देख सकते हैं। तो साथ में देखते हैं थोड़ा सा हमने दो प्याज एक्स्ट्रा और लिया है, इसे हम तड़के में डालेंगे छोटे छोटे साइज़ के। और ये देखिए हमने मसाले, सारे मसाले ग्राइंड कर लिए हैं। अब इसमें जाएगा ऊपर ऊपर से कुछ पीसे हुए मसाले, जैसे कि दो चम्मच के करीब में हमने धनिया पाउडर लिया है। और साथ में ले लेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा, क्योंकि हमने खड़ा लाल मिर्च को ग्राइंड किया था, हरी मिर्च को सॉरी। साथ में थोड़ा सा हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच, ये कश्मीरी लाल मिर्च है और ये हमारा एवरेस्ट मसाला है। आपको जो भी मसाले पसंद हो आप हिसाब से अपने डाल सकते हैं। अब इन सबको डालने के बाद थोड़ा सा इसमें हम अच्छे से मसाले को मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा इसमें पानी डाल करके, ताकि मसाले हमारे पीसे हुए भी मसाले और सूखे मसाले अच्छे से मिक्स कर लें। तो ये देखिए हमने मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये हमारा सारा मछली फ्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं इस तरीके से। आप चाहे तो ऐसे भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगी।
अब चलते हैं उसी उस, उसी कढ़ाई में हम इसे तड़के लगाने। तो ये देखिए तेल एकदम बढ़िया से बच चुका है। अब सबसे पहले हमें क्या करना, मेथी का तड़का लगा लेना है।
मेथी को थोड़ा सा भून लेंगे जिससे कि वो ब्राउन हो जाए।
मेथी हमने हाफ़ चम्मच के करीब में लिया है।
उसके बाद हम ऐड कर देंगे प्याज।
मेथी का तड़का थोड़ा सा भुन जाए, उसके बाद प्याज ऐड कर देंगे।
तो ये देखिए मेथी हमारी थोड़ी सी ब्राउन हो चुकी थी। अब इसमें हमने ऐड कर दिया प्याज को।
तो प्याज को भी डालने के बाद अच्छे से हमें चला के बढ़िया से प्याज को भी भून लेना है।
प्याज को भी डालने के बाद अच्छे से भून लेंगे जब तक ये ब्राउन ना हो जाए।
तो ये देखिए, और थोड़ा सा ऊपर से डाल देते हैं तीन से चार तेज़पात छोटे छोटे।
और उससे पहले हम इसमें डाल देते हैं खड़े तेज़पात तीन से चार, और इसे भी डाल के अच्छे से भून लेते हैं।
ऐसे डालने के बाद अच्छे से हमें भून लेना है।
थोड़ा सा चलाते हुए गैस की फ्लेम हमने हाई रखा है प्याज को भूनने के लिए।
तो ये देखिए प्याज को भी भूनते हुए अच्छे से जब हमारा प्याज बढ़िया सा कलर आ जाए तो उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मसाले।
थोड़े देर के बाद हम ऐड करेंगे इसमें, जब ये हमारा प्याज भुना जाएगा उसके बाद हम ऐड कर देंगे जो हमने मसाले को पीस रखे थे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे प्याज भी अच्छे से भुना चुके हैं। अब हमें इसमें मसाले ऐड कर देते हैं।
तो ये देखिए हमने मसाले को भी ऐड कर दिया है। मसाले डालने के बाद फ्रेंड्स हमें गैस की फ्लेम मीडियम ही करके अब मसाले को ढक करके कम से कम सात से आठ मिनट तक पकाना है। थोड़ा सा हमने मसाले में वही पानी डाल दिया है ताकि अच्छे से मसाले को भून लें। ये आप देख सकते हैं मसाले को जितना ही भूनेंगे उतना टेस्ट अच्छा आएगा। इसे ढक करके हमें पकाना है और बीच बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे। अभी गैस की फ्लेम हाई है। जब मसाले थोड़ा सा अगर लगने लगे तो थोड़ा सा गैस की फ्लेम थोड़ा धीम कर देंगे। साथ में देखिए हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ऐड कर दिया है इसी समय। और मसाले को बीच बीच में हम चलाते भी हैं ताकि मसाले हमारे जले ना और मसाले अच्छे से भुना जाए। तो देखिए हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं, आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर दिखाई दे रहा होगा और मसाले हमारे एकदम बढ़िया से परफेक्ट से भुना चुके हैं। तब हमें इसमें अब ऐड करेंगे पानी को, ये आप देख सकते हैं पानी अपने अनुसार ऐड करेंगे, आवश्यकता अनुसार। तो ये देखिए हमने पानी को ऐड कर दिया। पानी को थोड़ा सा पहले इसे ग्रेवी को थोड़ा सा पहले उबाल आने देंगे। अभी मछली ऐड नहीं करना है। थोड़ा सा ढक करके दो से तीन मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी में उबाल आ चुकी है। अब इस समय हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम थोड़ा सा मीडियम करके दो मिनट के लिए और ग्रेवी को पका लेंगे। उसके बाद हम इसमें मछली ऐड कर देते हैं, क्योंकि हमने मछली को फ्राई किया था इसलिए ग्रेवी को थोड़ा सा पहले ही पका लेंगे। और सारे मछली इस तरीके से ऐड कर देंगे। उसके बाद हमें मछली को भी डालने के बाद कम से कम पाँच से छः मिनट जब तक हमारी ग्रेवी बढ़िया से अच्छे से मछली बढ़िया से पक नहीं जाती है तब तक इसे हमें पका लेना है। तो ये आप देख सकते हैं मछली डालने के बाद हम ज़्यादा चलाएंगे नहीं, इसे ढक देते हैं। अब इसे कुछ देर के बाद देखते हैं। तो चलिए ये देखिए उबाल आना स्टार्ट हो चुका है। अब थोड़ी देर के लिए पका के उसके बाद गैस की फ्लेम अब हम बंद कर देते हैं। तो ये देखिए हमारी मछली बनके बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स। आप भी इस तरीके से बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है।